खबरों में आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि Uttar Pradesh में 2022 का विधानसभा चुनाव लड़ने की घोषणा कर चुकी Aam Admi Party प्रदेश में गांव की सरकार बनाने के रण में भी उतरेगी। Aam Admi Party के प्रदेश प्रभारी और राज्यसभा सदस्य संजय सिंह ने लखनऊ में Uttar Pradesh पंचायत चुनावों के लिए पार्टी के उम्मीदवारों की पहली सूची जारी की है। साथ ही आपको बता दें कि यह भी कहा कि अन्य प्रत्याशियों का नाम दूसरी और तीसरी सूची में जारी किया जाएगा। आपको बता दें कि चुनावों के लिए पार्टी के 400 उम्मीदवारों की पहली सूची जारी हुई है। इस दौरान संजय सिंह ने कहा कि पार्टी प्रदेश में जिला पंचायत अध्यक्ष और सदस्यों के साथ ही ब्लॉक प्रमुख और ग्राम प्रधान पद के लिए प्रत्याशी मैदान में उतारेगी।
तो जाहिर तौर पर पंचायत चुनावों के लिए जिस तरह Aam Admi Party ने अपनी पहली सूची जारी कर दी है, 400 उम्मीदवारों के नाम इसमें शामिल हैं, तो कहीं ना कहीं पूरी तरह से एक्टिव मोड में Aam Admi Party नजर आ रही है।
तो विवेक तिवारी हमारे वरिष्ठ सहयोगी जुड़ चुके हैं हमारे साथ में राजधानी लखनऊ से लाइव। विवेक जी, जिस तरीके से Aam Admi Party दमखम भरती नजर आ रही है और पंचायत चुनावों को यूं कहें तो लिटमस टेस्ट के तौर पर देखा जा रहा है, 400 उम्मीदवारों की पहली सूची, जैसा कि कहा गया था कि दो दिनों में उम्मीदवारों की सूची जारी कर देंगे और पहली सूची जारी भी हो चुकी है, क्या ये माना जाए कि सबसे आगे चल रही है Aam Admi Party? विवेक जी, मेरी आवाज आप तक पहुंच पा रही है क्या? आ, तो आपको बता दें कि Aam Admi Party की तरफ से सूची जारी हो चुकी है और 400 उम्मीदवारों की पंचायत चुनावों के लिहाज से ये सूची जारी हुई है। और जैसा कि अरविंद Kejariwal ने कहा था कि इस बार गांव की सरकार और गांव के चुनावों में वो पार्टिसिपेट करने वाले हैं, इसी के मद्देनजर प्रदेश प्रभारी संजय सिंह ने पहली सूची जारी कर दी है और ये भी कहा है कि जल्द ही दूसरी दूसरी और तीसरी सूची भी जारी हो जाएगी जिसमें अन्य नामों का जिक्र होने वाला है।
तो विवेक तिवारी हमारे संवाददाता ज्यादा जानकारी के साथ एक बार फिर से जुड़ गए हैं। विवेक, ये जानना चाहेंगे क्योंकि देखिए Aam Admi Party ने पंचायत चुनावों के लिए पहली सूची जारी कर दी, सवाल ये कि क्या किस तरह की रणनीति दिखाई दी इस सूची में, जिन नामों का जो नाम है, जो उम्मीदवार तय किए गए हैं, किस तरह की रणनीति और राजनीति Uttar Pradesh की सियासत में Aam Admi Party करती नजर आ रही है, इस लिस्ट से क्या कुछ दिख रहा है, किस तरह की रणनीति है?
देखिए, 3051 पद है पूरे प्रदेश में जिला पंचायत सदस्यों के लिए, जिसके लिए सारे दल अपनी ताकत लगा रहे हैं। आम आदमी पार्टी भी उन्हीं पदों के लिए अपने प्रत्याशी चयनित कर रही है।
जी।
दिल्ली से 45 विधायक इस वक्त Aam Admi Party के Uttar Pradesh में डेरा डाले हुए हैं। ये गांव-गांव जा रहे हैं, सभाएं कर रहे हैं और वहां की जो जिला कमेटियां हैं उनके साथ मिलकर प्रत्याशियों के नाम तय कर रहे हैं। तो ये 3051 पदों के लिए प्रत्याशी तय किए जाने, जिनमें से 400 की सूची अभी घोषित की गई है। देखिए, तीन क्राइटेरिया Aam Admi Party ने बनाई है। ट्रिपल सी इसका नाम दिया गया है, यानी कि जो प्रत्याशी हो वो करप्ट नहीं होना चाहिए, क्रिमिनल नहीं होना चाहिए और उसका कैरेक्टर अच्छा होना चाहिए।
जी।
तो इन तीन क्राइटेरिया के आधार पर इंटरव्यूज हो रहे हैं और प्रत्याशी तय किए जा रहे हैं। आने वाले दिनों में ये माना जा रहा है पच्चीस, चौबीस, पच्चीस तारीख तक, अगर हाईकोर्ट के आदेश के बाद कोई अड़ंगा पंचायत चुनाव की तारीखों पर नहीं लगता है तो 25 तारीख तक ये, ये 3051 पदों के लिए अपने प्रत्याशी घोषित कर देंगे।
लेकिन जिस तरीके से Aam Admi Party ने सबसे पहले 400 लोगों की सूची जारी कर दी है, उसको क्या एक संदेश के तौर पर भी देखा जाए कि भारतीय जनता पार्टी अपनी कार्यशैली के लिए जानी जाती है, लेकिन Aam Admi Party सबसे आगे है?
जी हाँ, प्रत्याशी घोषित करने की जहां तक बात है तो Aam Admi Party सबसे पहला दल है जिसने अपने 400 प्रत्याशियों की सूची जिला पंचायत सदस्यों के लिए जारी कर दी है।
बिल्कुल।
बहुत ही ऑर्गेनाइज तरीके से बीते छह महीने से यह कार्यक्रम पूजा चल रहा है पूरे Uttar Pradesh में और इसीलिए Aam Admi Party ने सारा ध्यान अपना पंचायत चुनाव पर लगा रखा है और इसी के सफलता के आधार पर 2022 की रणनीति भी तैयार की जाएगी।
हम्म।
तो चूंकि सारा।
चलिए ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका और अहम जानकारी साझा करने के लिए। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिए, ग्राउंड जीरो पर नजर बनाए रखिए।
बिल्कुल, तो जाहिर तौर पर Aam Admi Party ने अपनी पहली सूची जारी कर दी और ट्रिपल सी ट्रिपल सी का फॉर्मूला अपनाया है। हालांकि ट्रिपल सी का फॉर्मूला Aam Admi Party का Uttar Pradesh की जातिगत राजनीति पर कितना कामयाब होगा आने वाले वक्त में साफ हो जाएगा। फिलहाल रुक रहे कुछ देर के लिए, लेकिन Janta TV पर खबरें जारी।
नमस्कार।